Hello guys, welcome back to PC wale YouTube channel. And आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं nvidia ने अपनी ऑफिशियल Twitter पेज पे एंड अपने Facebook हैंडल पे जो उनका ऑफिशियल पेज है वहां पे टीज किया है एक 21 दिन का टाइमर, एक 21 दिन का काउंटडाउन, जो कि काउंटडाउन ये शो करता है कि 21 दिन बचे हैं उनके नए बिग लॉन्च को लेकर। और आप जानते हो उनका बिग लॉन्च क्या होने वाला है, RTX 3000 series. और अगर आप RTX 3000 series का वेट कर रहे हो देन 21 दिन बचे हैं, बस 21 दिन। अब nvidia खुद ऑफिशियली इसको टीज कर रहा है, तो मेरे हिसाब से आपको सांसें थाम के बैठ जाना चाहिए, आपको जो है वो फिंगर क्रॉस करके बैठ जानी चाहिए कि आपके जो आने वाले इनक्रेडिबल GPUs हैं वो परफॉर्मेंस में तो इनक्रेडिबल होने ही वाले हैं, क्योंकि nvidia ने जिस तरीके से इसको टीज किया है, जिसको कि मैं अभी एक्सप्लेन करूंगा आपको, आ, उसके साथ साथ जो है इसकी प्राइसिंग की भी दुआ करना कि लो हो, क्योंकि इस बार एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि 3090 जैसे ग्राफिक्स कार्ड आएंगे, तो दुआ करना कि वो 3090 2080 Ti की प्राइस में आए और जो 3080 Ti आए वो और सस्ता आए, और तो इस तरीके से जो है वो सस्ते सस्ते आए। ऐसा ना हो कि 3090 जो है वो $1500 या पता नहीं कितने हज़ार डॉलर का जा रहा है और तुम्हारा जो ग्राफिक कार्ड का जो ओवरऑल प्राइस है वो जो है वो ऊपर बढ़ते जाए। ऐसा ना हो, प्लीज प्लीज दुआ करना ऐसा हो और nvidia जो है वो पैसा छापने की मशीन ना समझ ले 3000 सीरीज को। एंड क्योंकि amazon पे सेल लगी तो तुम जो है वो सेल से अगर तुम कुछ और अपना B550 या कुछ और motherboard CPU बाय करके रखना चाहते हो, क्योंकि ग्राफिक कार्ड तुम हो सकता है बाद में बाय करना चाहो तो तुम वो कर सकते हो। बहुत सारी सेल लगी है, कुछ और तुम मे बी चीज़ें बाय करना चाहो डिस्क्रिप्शन में तो amazon की सेल से जो है बाय कर सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। मैंने कुछ जो है वो सेल के में मिलने वाले कुछ बढ़िया बढ़िया डील्स जो है वो अपने कम्युनिटी टैब में डाली, तो वहां से भी तुम उनको बाय कर सकते हो। सो nvidia ने जो है वो टीज किया है एक कुछ सेकंड्स का ट्रेलर जिसके के अंदर एक सुपरनोवा एक्सप्लोजन हो रहा है। अब सुपरनोवा एक्सप्लोजन हो रहा है उसका मतलब ये है देखो कि कुछ बड़ा है। तुम अगर एस्ट्रोफिजिक्स या फिर एस्ट्रोनॉमी में इंटरेस्टेड हो तो तुम्हें तुम्हें पता होगा कि, या फिर अगर तुम कैजुअली भी इन सब चीज़ों को देखते हो तो तुम्हें पता होगा कि सुपरनोवा एक्सप्लोजन अपने आप में एक बड़ा इवेंट होता है यूनिवर्स में। जब कोई एक सुपरनोवा एक्सप्लोजन होता है तो वो बहुत ह्यूज इवेंट होता है। तो nvidia काइंड ऑफ ये शो कर रहा है कि ये कुछ बहुत बड़ा इवेंट होने वाला है। तुम्हारे जो बाकी एलिमेंट्स हैं वो जो है इसी तरीके से डिस्ट्रीब्यूट होते हैं यूनिवर्स में और काइंड ऑफ काफ़ी ब्यूटीफुल इवेंट भी होता है। सो nvidia इससे क्या दिखाना चाहता है, nvidia क्या दिखाना चाहता है कि उनके RTX 3000 series जो है वो बहुत ही ज़्यादा एक्सप्लोसिव, धमाकेदार और कमाल किए होने वाले हैं। एंड यहाँ पे इन्होंने लिखा है काउंटडाउन में अल्टीमेट काउंटडाउन 21 डेज 21 ईयर्स। अब 21 ईयर्स तो देखो इसलिए क्योंकि इनका जो geforce है, nvidia को जो geforce ये जो लाइनअप था इसको जो है 21 साल पूरे हो चुके हैं, तो काइंड ऑफ ये उसके लिए है आई थिंक. एंड 21 दिन आज के तारीख से अगर मैं बनाऊं तो nvidia ने इसको जो है वो 10 तारीख को जो है वो डाला है अपने पेजेस वगैरह में और 21 दिन का टाइमर लगाया है। तो यानी कि तुम अगस्त 31 को एक्सपेक्ट कर सकते हो कि तुम्हें अगस्त 31 के आसपास जो है वो एक अनाउंसमेंट देखने को मिलेगी ग्राफिक्स कार्ड की, क्योंकि अभी कंफर्म नहीं है कि देखो nvidia ने कहीं पे ये नहीं लिखा कि हम जो है वो 21 दिन के अंदर इसको अनाउंस कर देंगे या रिलीज कर देंगे। ऐसा नहीं है कि अगस्त 31 को जो है वो आप सीधा अपने amazon पर जाओगे और किसी वेबसाइट पर या नेहरू प्लेस में जाके अपना जो है वो RTX 3000 series का ग्राफिक कार्ड बाय करके आओगे। हो सकता है अगस्त 31 को जो है वो nvidia इसको आ, क्योंकि अभी तो कोविड चल रहा है तो कोई इवेंट तो बड़ा होगा नहीं, तो ऑफकोर्स अपने यूट्यूब पे हो सकता है nvidia लाइव करे या कुछ करे, वहां पे जो है अपना 3000 सीरीज के ग्राफिक कार्ड अनाउंस कर दे और सितंबर के हो सकता है 10-11 तारीख को या फिर बीच में ऐसे कहीं आपकी ग्राफिक कार्ड मार्केट में आए। हो सकता है अगस्त इकतीस को आपकी सिर्फ अनाउंसमेंट हो और ग्राफिक कार्ड जो है उसके एक दो हफ्ते बाद जो है वो आपको मार्केट में आना शुरू हो। तो काइंड ऑफ ये ये भी हो सकता है, ऐसा कुछ कंफर्म नहीं बोला nvidia ने कि 21 तारीख को ही रिलीज हो, तो रिलीज जो है वो थोड़ा बाद में होगा। बट अच्छी बात है कि तुम्हें जो है ऑफिशियल अनाउंसमेंट मिल जाएगा, क्योंकि ऑफिशियल अनाउंसमेंट के ही कुछ दिनों बाद जो है वो तुम्हें कार्ड जो है वो मार्केट में देखने को मिल जाएंगे। सो जितने भी लोग बाय करने का सोच रहे थे RTX 3000 series, hold कर लो, 21 दिन nvidia ने काउंटडाउन जो है वो दे दिया है। तो ये थी स्मॉल सी छोटा सा अपडेट एंड अगर तुमको वीडियो पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूले। धन्यवाद, bye bye, take care guys.